तो जैसे कि आप लोगों ने थम्नेल और टाइटल में देखी लिए होगा कि मेरे गाड़ी का क्या हालत हुआ उसमें कितना पैसा लगा कितना टाइम लगा और भी क्या क्या चीज लगे यह मैं सब चीज आपको पूरे डीटेल में बताऊंगा तो आगे वीडियो में बने रहे हैं पूरी जाल करें के लिए तो स्टार्ट करते गाइस मैं उलक्ष जांगन और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल लक्ष जांग तीन यह था कि हमारा कॉलिज के एक अनोल फंक्षन था वहां से अपन वापीस आ रहे हैं तो राद के 11 बजे हुए थे हम लोग वापीस आ रहे थे मेरा भाई दूल अपने लाइट से दिखा नहीं अचानक से उसी में जाके हम लोग बुझ गाड़ी जैसे ही पड़ी स्टैंड हो गई हम लोग गाड़ी के उपर से गी रहे हैं तो बहुत दूर गे रहा हो तो थोड़ा पास नहीं गी रहा है अगर थोड़ा सभी दर उतर होता तो मैं ओवर हो सकता था पैरवाय तुक सकता था सर फट सकता था लेकिन ऐसा उस ताइम कुछ नहीं हुआ बगवान के लिए ऐसे मैं उठा उसका फोन में चला रहा था वो फोन और बेस के नीचे गिर गया था पहले फोन खोजे मिला नहीं तो कि मेरे फोन से अपने दोस्त लोग को कॉल लगाया हो लोगाया है तो यह 15-20 नाट बात बोलों की गया से तो दूसरे वास पे चले गए तो वहां से भी लोग कॉपी सा हम लोग लगपाद 60-70 के स्पीड में हो और गाड़ी ऐसे ठोकी और स्टैंड होगी तो ऐसा श्रिफ उसका लेकगार्ड और क्या उसको बैंट प पारें तो उसको हम लोगों में टोशन मारती होगार लेके हैं हमें लगा ज्यादा चूटनी है यह थोड़ी को बन जाएगी ऐसा करके तो घर में बनता है तो बढ़ा है तो उसके आद नेक्स दे अपन दोस्तों को पूला है और उसको शूर पोड़ेंगा गाड़ी को जैसे ही अपन शोरूम में छोड़ें उसके करीब 5-6 दीन पाद लोगडाउन लग गया तो उस ताइम बहुत प्रॉब्लम आगे करीब कि शोरूम में मेरी गाड़ी चार महने साड़े तीन से चार महने तक थी मैंने दो तीन बार वाँ विजिट भी किया कि गाड़ी बनाएं के लिए उसका वी वीडियो मैं टाल देंगा तो यह था आदा बानी कुली थी और उसका जो बहुं सार पार्ट सा जो इंपोट एक्सपोर्ट नहीं होना सा लगडाउन कर जैसे तो फोड़ा प्रॉब्लम था तो अभी जस्ट मेरे को मेरे गाड़ी लेने कहते है अपन उसमें भी थोड़ा इंशॉरेंस का इस्यू आता इस्यूरेंस थी गाड़ी की और इस्यूरेंस का भी कितना परसंट मिलेगा मैं पूरेंदेर में बताता हूं अपको तो इससे था कि यो मैं गाड़ी का एक्स्टिवेंट मिला था वो तो सा 75,000 जब गाड़ी बंद रही थी तो मैंने कहा कि मेरा टंकी शही है मैं टंकी तो उसके बाद हमारा एस्टिवेंट आया से 64 के आसपास लगबक 10,000 के आसपास स्टिव की तंकी तो मैं दिखाता हूं आपको कि क्यागेट चेंज हुआ मेरे गाड़ी में कि उसके पास मैंने कितना प्राइस जी और इंस्यूरेंस वाले ने कितना प्राइस बताया है वो तो गाईस आप लोगों ने देखिए कि प्राइट में कैक्शा पार्ट चेंज हुए यह तो था स्रिफ जो मैंन था और इसके अरावय भी मेरे पास एस्टिमेट पूरा है उसमें करीब 40 से 45 चेंज हुए शूटिज को भी उसमें एस्टिमेट में दिया गया है तो इस्टि मेरे को इंशॉरेंस के तरफ से मिला था 40,000 अनली 40,000 को कि 60-70% नॉर्मल मिलता है और मेरे केश में मैं एड़न करवाया था फिर भी पता नहीं वो इंशॉरेंस के तरफ से कोई इसू था इसलिए उसे और बाकी नहीं मिल पाया तो पता नहीं क्या हुआ हुआ है कि अभी भ लगबद मैंने 24,000 प्रे करके अपनी गाड़ी लाई तो मैं आपको उसका भी रिव ना कारी का वो दिखा देता हूं आपको कि कैसा है और क्या के चेंज हुआ है मरी गाड़ी कैसे दिख रहे है इसमें देख सकते हैं यह मटगाड चेंज हुआ है इसका अपने को पार्ट सब्सक्राइब ने मिला है लेकाड बैंड़ फाइफ साइलेंसर है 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 यह पीछे का पूरा लाइट स्रेट चेंग हुआ है तो यह तावा गाड़ी बनने के बाद कैसा दिख रहे है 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 टंकी चेंज करने वा लेते लिकिन नहीं करवा है आपन अगर आप चाहते हैं कि इस तरह के वीडियो में और बनाऊ तो फॉलो करो लाइक करो और कमेंट करके ज़रूर बताना और गाइस एक्सिडेंट से बच्चना ज़रूरी है हेल्मेट लगाना हेल्मेट में लगाया था यह मेरा प्रिकॉशन था कि हमें कुछ नहीं हुआ और का olan दो hadाल क हमें में लगाया को आप udah प्मेक करत Wareाना हे वीडियरिया है友 लग तो हrau हमें और गूह के वीडियर बताना प्रिकॉशने देंडर में लगाया में तिक éिसक ऊड़ भगाई वीडियों और क।